शिरी दिशमेश कैडमी जो की अनंदपूर साव विके स्थित्थ है ए एकैडमी अपने लाख के विच बहुत ही वजयत रिकिन अपनी सिवामा निभा रही है एथम्दा स्थाफ हमेशा ही बच्चानों सिख्या देनली त्यार रहन्द है अकैडमी विके अजदी टैम दी हर त्रिके दी मौटन फैसिल्टी उपलब्द है बिते दीने अकैडमी विके 26 जनवरी तादी हाड़ा बड़े की उशाना मनाया गया जिस्ता साधी टीम ने दोरा किता पेश है पंजाब लसी टीम वालनों एक रिपोर्ट कर दो है प्रिंदरी माचल याना गंदा उसल जलतिक रंदा तब शुवनामे जागे तब शुवया शिशमागे तब शुवया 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 प्रीव प्रीजिए बन्हुन वेयर कुछ जाने मेल stiffen एंधिब ऑन। पर्द कीजिए पुछेन परिंधा स्थिति ट्रीज इन जा टॉटें लिव टॉट्टेंग पुरज पर रहनु जास स्वेड़ गजिए लेक प्राव लेगजिए प्री ने भी वीजिए एंजे लेगने विड़ां लुपनिया विड़े गुपने वाराग। Was रघटा चयार हे Really भुजरकि बीज्वति रंगा दी प्यार thing भुजरकि भुजरकि अम्हाण इस जन्दे में नीजे निर्में ए मराज जन्दा का निश्चें बोलो बारत माता की जैं सतंत्रता ही धैर हमारं सतंत्रता ही धैर हमारं चन्दा उद्रा रहे हमारं रिजयी विश्मत रंग का प्यारा चन्दा उद्रा रहे हमारं रिजयी विश्मत रंग का प्यारा कविजे करके निकलावे, कवो वे प्रणपून अमारा, कवो वे प्रणपूसन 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 अमारा, कवो वे प्रणप कुल उरह जुब अंधिया जे लेती इश करवा स्रीटा सुम्टावे लिकीर लुपी , वे लेती तेम्हाइन हो इंया है। निचरी लेटी लेड़ी टेजिए लेडिज लुपी इनले कि लिकीर लेती लोलेट इजिए रफिछी कीज लेड लेड़ी कि एफ हैं। कि में अबेजर शर्वार्थम्स में अबें धने समय खूर्बाटों और भाष्टूर्ट रजाँ नषनीर अबें। आभाध टिजिया को अबें तूर्च आप टूटार्व सुलिज्स लुट्ट अीज़ एंडेन। इरिस्पक्तिवी जब अफेड़ी जायों जायू थेंक्यू, जाय हिर्ण दिल दिया है, जाओं भी देंगे, एवर दन तेरे लिये दिल दिया है, जाओं भी देंगे, एवर दन तेरे लिये Here's the group song करेंगे, हर करम अपना करेंगे, एवर दन तेरे लिये दिल दिया है, जाओं भी देंगे, एवर दन तेरे लिये दिल दिया है, जाओं भी देंगे, एवर दन तेरे लिये तू मेरा करमा तू मेरा तर्मा तू मेरा कर्मा तू मेरा दर्मा तू मेरा अभी मार है है वतन है भूब मेरे कुछ के दू कुरबान है हम जिएगे और मरेगे ए वतन तेरे लिए दितीया है चान मि देंके ए वतन तेरे लिए दितीया है चान मि देंके अर्वतन तेरे लिए आ आर्वतन है तेरे लिए झाला को विए नकतातों तेरे लिए गलगे रखनेजेञे सब्सक्राइब महाँैं ऐ बतन तेरे लिए दिल किया है जहां की देगे किया है जहां की देगे सबसे पहले बतका सता तुही मेरा अंजाम है हम जीएगे और मरेगे ऐ बतन तेरे लिए दिल किया है जान भी देगे हम जान तेरे लिए आज हाई हाई कि दोजेगे जबसे पहले आप सभी को मेरी और से उनतर्में गंतातर जिवस की हार्विश्ट रूप काम देशे कि आप सभी को व्याद है, आज हम आप ज़तातर वारच के उपलेश्टे में अपने राष्ट को नवर करने के इनी परदिस महीं है। यह हमारे लिए परण वारच की बात है। ऐसे आज़ते पर सभी को में याद बिदाते हैं कि हम इसके बड़ी प्रदातर जेश्ट में उस प्रदातर हैं और आगारत हैं। इस परकार भारत को गंतंत्र बनाने के लिए जो समिधान बना उसके निर्मान में दो वर्ष लग गए। और जब बनकर ट्यार हुआ तो उसे उन्नी सु पचास में 26 जनवर के दिन लागू किया गया था। इसे कारण हम प्रत्य एक वर्ष इस दिन गंतंत्र दिवस मनाते हैं। हमारे समिधान डॉक्टर भीम राओ अम्भेटकर ने लिखा था। यह विश्वकास सबसे बड़ा लिखित समिधान है। इसमें भारत के प्रत्य एक लागू को उसके अधिकार दिये गए हैं। जिसके कारण हम प्रत्य जीवन व्यजीत करता है। हमारे देश को प्रत्य आसानी से नहीं मिली थी। इसके लिए कई वीर जवानों ने अपने प्राणों की अहूती देथी। उन्होंने यह सब इसे लिए किया ताकि आने वाले समय में हम अपने देश में स्वतंत्र होकर जी सके। उन्होंने हमें अंग्रेजों के अत्याचारों से बचाया है। इनमें से कुछ भगत सिंग, महात्मा, गांदी, चंद्र, शेकर, आजाद, लाला, लाजपत, राईला, भादु, शास्त्री, आदी है। इनके इस मर्वट को हम सद्यों तक नहीं भूल सकते। गंतंत्र दिवस का उदेश्य देश में भाई, चारे, एकता, प्रेम, आदी के भावना में ब्रिधी करना है। गंतंत्र दिवस का मुख्या कर्शन देश की राजानी दिली में होता है। सबसे पहले सुबर प्रधान मंत्री गीर शहीतों को श्रधांजली अर्पित करते हैं। उसके बाद राज श्री गीत गया जाता है। फिर तीनों सैनिक दलों के सालामी पे चुरू होती है। जब बहुत ही भवे और अकर्शन होती है। इसे देखने के लिए दूर दूर से लोग इखतरित होते हैं। हम भारत में रहने वाले हैं। भारत के नाभिक हैं। भारत माता ने हमें अन्द वस्त्र आदी सब कुछ दिया है। इसलिए हमें आगे चाड़कर बड़े होकर अपने देश का नई धंग से निर्माण करना है। और हमेशा अपने जंडे को उंजा रखने का अपरत्न करना है। जैनी जैसार। हमबर हेठा तर्पी वस्ती इत्थे हर दुख हस्ती हो। इनना सोना तेसल मेरा, तेसल मेरा, तेसल मेरा इनना सोना तेसल मेरा, तेसल मेरा, तेसल मेरा तर्टिस महर अंबर निला तर्टिस महर अंबर निला तर्टिस महर अंबर निला तरंग के मौसमें कंगी जो करे हवाएं तरंग बिरंगी कितने चुनर्यां उड़ी उड़ी जाएं पनगत परपनहारं जब गगरी बरने आएं मदर मदर कानों में जब बंसर कोई पताएं लुसन लो कदम कदम पे है मिल जाने कदम कदम पे है मिल जाने कोई प्रेम जाने ऑशा दीश है मेरा कि अपने फिर रहना ये तो आप साबके सामड़े गणतंतर दिहाड़े उत्ते आपने कोछ विचार सांजिक करन जा रही है गंतंतर दिवस 26 जनवरी उनीसो पंजा दिन दे आदर विच मनाया जानता है जदो गवर्मेंट आफ इंडिया एक उनीसो पैंती दी जगा अजाद पारत दा सविदान लागू होया सी ए दिन देश विच न्याव अते समानता दी विचार तारा उत्ते अधारे गंतंतर दी स्थापना दे जैशन मनोंदा है असी इस दिन अपने अजादी को लाटियां दी दियां कुर्बानिया नू शुक्राने नल चेते करते हैं सविदान विच व्यक्तिकत सुतंतर दानू यकीनी बनाया गया है देश ना हर जिम्मेवार नागरिक सविदान दी पू पूपी तरह कर रहे हैं कि की सच मुझ स्लामिया लैंड वाले नेता सविदान सविदान वजो लोग का दा पढ़दा हक ओनानू दे रहे हैं जी नहीं सटा पारत आज गलत राते चाल रहे हैं अची कह सकते हां की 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 सविदान विच बंदेनों उजदा पार्दा हक देना चाहिदा है पर आज पर साधिया सरकारा आप आप मोचल लुट रहे हैं पर उस बंदेनों उजदा बंदा हक नहीं दे रहे हैं शहीद जो अन्ना नों पोच मेंट ली ता शर्दान जली दित्ती जान दी हैं पर देश नहीं रख्या कार्दियां अपाहज हो चुके जां शह चिप्ती रेखातों हेठा कर्ष्ट पर पूर जीवन जी रहे हैं ओना लोग का दे जीवन नूं सुदारन रोजगार्दे मोचे पर दान करन दी सख़त चुरूरत हैं इस दिन लोग कंतर नूं मजबूत करन अते सविदान दी पालना करन संबंदी जाग रूपता ली विश अनु सारे नू एशपत लैनी चाहिदी है के असी सारे अपने देश दा हमेशा पाला ही सोचांगे तान्वार जय हैं जय परत your members of staff and students my heart is best wishes to you all on 69th Republic Day I know we have a very short program today because children were busy with the exams and they could not के बीड़तर पर्फॉरमय स्ट अपोड़दी आपकते प्रफॉर्ग्ट का इस्ट उस लिमटा यां, यूड़देतों अगिवारी अधने अगज़ उज कीक्वारी अगुट हुग एंगा कॉछ तरह यू सेंप लुच के लगे अगखें अगरिया इडियुंगी ट्रियूरॽ what Ritur Do Man has said just now it's worth pondering upon he have been given freedom of speech lot of liberties but the fact is we are misusing those liberties we are not abiding with whatever has in the constitution lot of orders are given by the supreme court and they are violated what is happening in the country today last 70 years we have not been able to achieve what we should have achieved by now the kind of manpower that we have the youth that we have we boast of having the youngest population today but this youngest population is it on the right track are we giving our best to them the responsibility lies with the teachers and the parents that is what Dr. Abdul Kalam also said father, mother and teachers they have great role to play in the future of the students but the fact is the responsibility lies with the students also we have been trying our best to give our best to the students but the fact is we are not getting full-hearted cooperation from the parents and what we have been telling the students like you know some staff members are standing there program is going on here but we keep on wasting our energy with chatting yesterday I visited one of the classrooms and children were busy talking to each other I just stood there for 40 minutes did not speak utter a single word they said now see 40 minutes how much energy you have saved the liberties that the constitution has given to us we must try to make use of it in the best possible manner and bring our nation at the top today but the fact is there is a huge gap other day I was reading in the newspaper the report hasn't put up 73% wealth lies with the 1% Indians the total disparity that means the gap between the poor and the rich is much more what Ritu Daman has said well our political leaders need to look into it just concentrating there in Delhi and working for their own political betterment well that's not the way the country should be run if we really want India to shine we all we all the teachers here and the students the future generation that is sitting in front of me they have to promise with themselves not with anyone you have to make commitment to yourself that you will be honest citizens away from the corrupt practices and make your country shine well once again happy Republic Day God bless you all thank you Shri Dashmish Academy Anandpur Saheb posts its origin to the vision and initiative of the Punjab government and the members of the Punjab Defense and Security Relief Fund Committee they proposed to set up a public school in an idyllic setting so as to afford best possible education facilities to the children of Punjab coming from different backgrounds and cross sections with an issue on providing these facilities to the rural population and those belongings to the armed forces paramilitary and police forces this dream of the visionaries of the state become a reality on September 24, 1978 when Shri N. Sanjeeva Reddy President of India laid the foundation stone of the academy Shri Dashmish Academy Shri Anandpur Saheb Isthabanasan 1998 is the inauguration of the President that Mr. Sanjeeva Reddy the academy has grown in strength and this academy has started functioning from July 1980 सिर्ज दिन्द अकेडमी हैस ग्रोन इन स्ट्रेंथ एंड रेपुटेशन एए अकेडमी पूरी तरह थे फांक्शनल जड़ी संद असी क्यासी तो हुई ते साथे पांसो तुछ लाके छेसो बज़े तक हास्टल चरहें दे थी पूरा रेसिदेंशियल स्कूर्स ही गा समय वी तन देनाल होले होले अकेडमी काफी तरकी करदा गया थे साथे अकेडमी ते बच्चे जड़े इतों निकल के गया तो बड़े उच्चे पोजिशंस ते प्लेस जगे कोई I.S. अफसर है कोई I.P.S. अफसर है ते सौ तो ज़्यादा आमी दे वेच अफसर काड़ दे वेच भी है गे The site of academy extended over 163 acres of undulating picture skew area located 5 km east of the historical Gurdwara तक्त श्री केसकर साहिब श्री नैनादेवी temple with its own sublimity stands as being sentinel over the area suffering the air with spiritual sanity The academy motto चाड़ी कला in calculates the spirit of scaling new heights and to continue remaining and retaining the peak positions by the ons of setting examples The academy the motive है बच्चे नो जिंदगी वास्ते तियार करना to excel in life and to perform well in life The area separate boys and girls hostel with central study rooms and entertainment rooms International standard sports facilities to include 400 meter athletic tracks, international standard basketball courts, tennis courts and indoor badminton courts It also has a 20-bed infirmary with full-time pharmacist and part-time doctor to provide medical cover to the students Girls are admitted in the academy as boarders and day boarders For the boarders girls, there is a well-established separate girls hostel The girls are being looked after by a qualified house mistress The academy has a school band that leads all important functions at Anandpur Sahib and are frequently deduced by the local administration The academy has a well-stocked computerized library constructed on the modern lines covering all subjects of knowledge We subscribe to all the important and leading newspapers and magazines such as India Today, Time Sports Star, Competition Success Review, Reader's Digest, Economic Times, The Hindustan Times, etc. The students are encouraged to develop the healthy reading habits The library remains open during Sunday and vocations The academy has a multi-purpose high-roof hall reminiscent of the Sydney Opera House and Articular Gym It has an indoor setting capacity of 1000 It has a basketball, badminton courts and a table tennis table to ensure some games activity even during bad weather A computer department with 40 computers at present provides the IT education to the students Computer classes are compulsory for all the students The fully modern, well-occupied, academy mess with qualified staff provides hygienic food to the boarders It has a spacious dining hall which can seat 1000 in formal style on ceremonial occasions Both vegetarian and non-vegetarian dishes are served to the staff and students To enable the students to improve conversational skills A full-occupied audio-visual room is set up with the LCD projector Classes are brought regularly here to enhance English-speaking ability The academy's trustees are Sardar Prakash Singh Badal, Honorable Chief Minister Punjab Sardar Surjee Singh Rakhda, Captain AGS Gariwal, Shirimati Zatwinder Kaur Dhaliwal, Dr. Jasmir Singh Aluwalia, Sardar Amarji Singh Sidhu, Sardar Balwinder Singh Bundar, Air Marshal M.M. Singh, I.P. Singh Advocate, Director and Principal Honorable Chief Minister of Punjab, Honorable Chief Minister of Punjab often visit the academy to encourage the students time to time The academy is a special guest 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 The academy is a special guest